हाय फ्रेंड्स, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को दबाएँ ताकि हमारा कोई भी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुँचे। तो हम आज की रेसिपी में आपके लिए kachcha aam ki khatti meeththi sarbat लेकर आए हैं, जो बहुत ही टेस्टी लगती है। अगर जिनको खट्टा मीठा पसंद है उनके लिए यह बहुत ही फ़ायदेमंद वीडियो है। तो चलिए हम आज आपके साथ kachcha aam ki khatti meeththi sarbat बता बनाते हैं। तो यहाँ पे हम लगभग पाँच आम ले लिए, उसे पानी से अच्छी तरह से वॉश करने के बाद इसे हम कुकर में रखकर लगभग एक दो सीटी लगाएंगे। तो हम यहाँ पे कुकर ले लिए, उसमें आम को रखेंगे और लगभग आधा लीटर हम पानी इसमें ऐड करेंगे। और कुकर का ढक्कन बंद करने के बाद हम इसे गैस पर चढ़ाएंगे और इसमें लगभग दो सीटी आने देंगे। तो ये लीजिए, गैस ऑन करने के बाद इसे चढ़ा दिए हैं और हम इसमें दो सीटी आने तक वेट करते हैं। तो यहाँ पे दो सीटी लग चुके हैं और इसका प्रेशर निकल गए हैं। तो अब ये देखिए, ये पूरे आम कुछ ज़्यादा ही पक गए हैं, आम अलग और ये छिलका खुद ब खुद बाहर आ गए हैं। तो क्या हो गया, इसे अच्छी तरह से पानी को हम फेंकेंगे नहीं, किसी बर्तन में रख लेंगे और सारे आम को हम किसी बर्तन में अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, आम को यहाँ पे हम रख लिए हैं। और हम मिक्सी जार लेंगे और इसमें आम का पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, यहाँ बहुत ही अच्छी तरह से इसका पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। तो अब हम गैस ऑन करेंगे और उस पर एक पैन रखेंगे और हम इसमें एक कप चीनी ऐड करेंगे और इसी कप से हम इसमें आधा कप पानी ऐड करेंगे। हमें चाशनी बनानी है इसका, तो हम इस तरीके से पहले इसका चाशनी बनाएंगे। बहुत ही इसे आराम आराम से चलाना है, एकदम सावधानी से। तो गैस का फ्लेम हाई करें और इसे सावधानी से चलाते रहें।
ये देखिए लगभग चीनी पूरी तरह से गल चुके हैं और हम इसे लगभग दो से तीन मिनट के लिए उबलने देते हैं। जब ये देखेंगे अभी नहीं चिपक रहा है, जब ये हाथ में अच्छी तरह से तार जब बनने लगे तो समझ जाइए कि आपका चाशनी बनकर तैयार है। फ़िलहाल तो ये तार नहीं बाँध रहे हैं तो इसका मतलब अभी ये और होंगे। देखिए अभी थोड़ा थोड़ा सा मतलब तार बन रहे, थोड़ा सा और इसे लगभग एक मिनट के लिए और उबलने देते हैं। ये देखिए लगभग चिपकने लगे हाथों में, तो ये बनकर तैयार है। और जो हम आम का पेस्ट बनाए थे उसको अब हम इसमें चाशनी में ऐड कर देंगे और इसे लगभग हम दो से तीन मिनट के लिए गैस का फ्लेम हाई करने के बाद इसे पकाएंगे। चलाते हुए इसे पकाना है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तरह से उबल रही है। तो ये इस तरीके से उबल रहे हैं तो हमें पता भी नहीं चल रहा है नीचे कितना मतलब ये है। तो गैस का फ्लेम हम लो करके देख ले रहे हैं कि अब तक ये कितना गड्ढा हुआ है। तो ये अभी और इसमें पानी है, थोड़ा सा और इसे उबाल लेंगे लगभग एक मिनट और। ये देखिए ये पूरी तरह से अब ग्रेवी हो गए। अभी गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। तो ये अब हम सर्व करते हैं। तो एक गिलास लेंगे, सर्व ग्लास, और उसमें हम जो आम का बनाए हैं चाशनी के साथ उसको लगभग एक एक चम्मच दोनों में रखेंगे। अगर आपके चम्मच छोटी है तो दो दो कर सकते हैं। और थोड़ा सा हम बर्फ़ का टुकड़ा डालेंगे। अभी तो कोरोना काल चल रहा है इसलिए ज़्यादा नहीं ऐड करेंगे हम बर्फ़। तो हम थोड़ा सा बर्फ़ दोनों गिलास में ऐड कर दे रहे हैं, बर्फ़ का टुकड़ा लगभग एक एक चम्मच। और यहाँ पे थोड़ा थोड़ा चुटकी के हिसाब से नमक ऐड करेंगे, काला नमक, और थोड़ा सा सादा नमक ऐड करेंगे। और हम इसमें सादा पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
और ये ठंडा ठंडा खट्टी मीठी आम की शरबत बनकर तैयार है। तो मैं आपसे उम्मीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें। तो हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।